दोस्तों, अगर आपके पास भी बोट ब्रांड की स्मार्ट वॉच है, चाहे वो वेव नियो हो या बोट स्टॉर्म हो या कोई भी सीरीज़ की बोट की स्मार्ट वॉच है, और आपके मन में डाउट है कि उस स्मार्ट वॉच को चार्ज करने के लिए किस चार्जर का यूज़ करें, या हम अपने स्मार्ट वॉच को अपने पावर बैंक से भी चार्ज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो आपको वीडियो दोस्तों पूरा हेल्प करेगा। आज की वीडियो में आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि अगर आपको अपनी स्मार्ट वॉच को चार्ज करना है तो किस चार्जर का यूज़ करें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। तो अभी चार्जर के बारे में समझाने के लिए मेरे पास बोट की वेव नियो वाली स्मार्ट वॉच है, जो आपने भी अगर परचेज कर रखी हो फ्लिपकार्ट अमेजोन से तो आप देख सकते हैं। अगर इस स्मार्ट वॉच को मुझे चार्ज करना है तो हमेशा मैं सजेस्ट करूँगा आप फाइव वोल्ट वन एम्पियर या फाइव वोल्ट टू एम्पियर के चार्जर का ही यूज़ करें अगर आपको बोट की स्मार्ट वॉच को चार्ज करना है। अगर आप इससे हायर पावर रेटिंग वाले चार्जर का यूज़ करेंगे स्मार्ट वॉच को चार्ज करने के लिए तो वो स्मार्ट वॉच की बैटरी को डैमेज कर देगा। तो अगर यूजली आपने देखा होगा आपके घर में भी बहुत सारे चार्जर होंगे डिफरेंट फ़ोन्स के। जैसे आपको अगर दिखाऊं, मेरे पास वन प्लस का चार्जर है, शाओमी का चार्जर है, सैमसंग का चार्जर है, मी का चार्जर है और एक लोकल चार्जर भी है। तो अगर आपको इनकी पावर रेटिंग बताऊं तो ये पैंसठ वॉट का चार्जर है, ये पैंतीस वॉट का चार्जर है शाओमी वाला, सैमसंग का पच्चीस वॉट का है और बाकी जो है ये डिफरेंट वॉटेज के चार्जर है। तो इनमें से कभी भी आप हायर पावर रेटिंग वाले जैसे पैंसठ वॉट, पैंतीस वॉट, पच्चीस वॉट, अट्ठारह वॉट के चार्जर का यूज़ ना करें, वो बैटरी को डैमेज करेगा। आपको यूजली कौन से चार्जर यूज़ करने होते हैं, अगर आपको यहाँ की पावर रेटिंग रीड कराऊँ, फाइव वोल्ट और टू एम्पेयर। तो इस तरीके अगर आपके घर में कोई चार्जर है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं अपनी स्मार्ट वॉच को चार्ज करने के लिए, या इससे अगर लो पावर रेटिंग का भी चार्जर है फाइव वोल्ट और वन एम्पेयर, इस तरीके का चार्जर भी आप यूज़ कर सकते हैं अपनी स्मार्ट वॉच को चार्ज करने के लिए। बट इन केस आपके पास कोई भी ऐसा चार्जर नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आप फ्लिपकार्ट या अमेजोन में जाके सर्च करेंगे तो आपको अरू ब्रांड का चार्जर मिल जाएगा इजीली। ज़रूरी नहीं है आपको यही चार्जर परचेज करना है, आप कोई और भी चार्जर परचेज कर सकते हैं। आपको इजीली फाइव वोल्ट वाले या टेन वोल्ट वाले चार्जर मिल जाएंगे फ्लिपकार्ट अमेजोन में। अगर आपको इसकी पावर रेटिंग दिखाऊं तो आप रीड कर सकते हैं, ये five volt two point one ampere का चार्जर है। तो इस तरीके का चार्जर आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट से परचेज कर सकते हैं अपनी स्मार्ट वॉच को चार्ज करने के लिए, तो वो आपकी बैटरी को डैमेज नहीं करेगा। दूसरा केस आता है कि क्या हम पावर बैंक को यूज़ कर सकते हैं अपनी स्मार्ट वॉच को चार्ज करने के लिए, तो इसका आंसर है येस, अगर इसकी पावर आउटपुट जो है वो फाइव वोल्ट और टेन वोल्ट है। बट यूजली अगर आप जितने भी आजकल के पावर बैंक देखेंगे उनकी जो आउटपुट रेटिंग होती है वो अट्ठारह वॉट, पैंतीस वॉट या उससे हायर पावर रेटिंग के होते हैं, क्योंकि आपके जो पावर बैंक बने हैं वो आपके स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए बने हैं, ना कि आपके स्मार्ट वॉच को। तो अगर आपके पास कोई पुराना पावर बैंक है जिसकी पावर रेटिंग जो है वो फाइव वॉट या टेन वॉट है या ट्वेल्व वॉट भी है, तो उस केस में तो आप पावर बैंक से चार्ज कर सकते हैं स्मार्ट वॉच को। बट अगर उससे हायर पावर रेटिंग है आपके पास कोई पावर बैंक है तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा पावर बैंक का यूज़ करें चार्जिंग के लिए, उस केस में वो आपके स्मार्ट वॉच की बैटरी को डैमेज कर देगा। तो इस तरीके से अगर आपको चार्जर परचेस करना है तो आप लो पावर रेटिंग का चार्जर परचेस कर लीजिए। अगर आप अपने घर में भी सर्च करेंगे तो आपको कोई पुराने चार्जर मिल जाएंगे जो फाइव वॉट या टेन वॉट के होंगे। दोस्तों अगर आपके में अभी भी कोई डाउट है चार्जिंग से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। और आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।